हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं यार यहां पर तो कोई भी नहीं दिख रहा किस से पोचो इतना गहना जंगल है कोई साइन बड़ भी नहीं है यहां पर अरे भाई साब यह पिपलिया गाओ का रास्ता यही है ना अरे शुनो ना भाई साब अरे बड़ाजी बात में है हाई बेबी हाई पहुच गए बस पहुचे वाला हूँ तो टेल मी तुम अब तक नहीं पहुचे इतने लेट कैसे हो गए अचली क्या यह जगह शेहर से काफी दूर है और यहां जादा लोग भी नहीं दिख रहे मुझे अल्राइट, टेल में, अर्यू मिस्सिंग में? अफ चॉर्स, मैं पूछे वाली क्या बात है? अच्छा, तुम एक काम करो जल्दी जल्दी सारी फॉमालिटीज कहतम कर लो अपनी सारी काखजी कार्वाई और उसके बाद, मेबी, नेक्स बाइट से, इसके बाद, मैबी, न पहुज गया हूँ, वो मकान दिख रहा है मुझे, अरे ये गेट क्यों बंद है? जीप? राहे रंजीत के मकान में जा रहे हो? हाँ? मच्चा, मच्चा! वो तेरी सिंदगी की सबसे बड़ी गल्ती होगी! मच्चा, मच्चा! लेकिन आप कौन है? मैं, तुम्हारी मौत! तुम्हारी मौत! ये बुढिया, चल चल, रेजाब! अच्चा, अच्चा, वरना तु भी मरेगा, तु भी मरेगा! मच्चा, वरना तु भी मरेगा! वो भी मरेगा! ये बुढिया साथ, अब राज साथ है? हाँ हाँ हाँ! आई आई! आई आई! हलो, राज! राज, आई अच्चा, वार्ज है? कौन था? वार्णा मैं ठीकू, कोई नहीं था और मैं मैं पॉँच गया हूँ ठीक है बंगले पे मैं कॉल कर तो तुम्हें, okay? Okay, you take care, huh? I'll speak to you soon. Bye. Bye, bye. आइजे साहब. साहब, साफर में कोई तकलीफ तो नहीं हुई? नहीं, फेकिन वो औरत कौन थी? बुडिया औरत जो आपसे बात कर रही थी ना, लाली नाम है उसका. थोड़ी अजीब सी है. आपको उसकी बातों का बुरा तो नहीं लगा? नहीं, बुरा नहीं लगा मुझे, पर मुझे एक बात समझ में नहीं आई कि उस औरत ने मुझे यहां आने से मना क्यों किया. जाने दीजे ना साहब उसकी बातों का. थोड़ी सी हिली हुई है, कुछ भी बक्ती रहती है. आप आई, अंदर आई. आई, यहां भी तो मुझे बीच रास्ते में मिला था. आप, उसका नाम कमल है, यहां कमाली. हमने सोचा अब आप यहां पर रहने वाले हैं, तो क्यों ना बगीचे के जो रंग बरंगे फूल हैं, फिर से क्यों आई, फिर लुटाएं. अच्छो, आईए साब. शाचा, एक बात बताईए, यहां कितने साथ से काम कर रहे हैं? बस साब यह समझ लीजे कि मैंने बचमन बेच चलना यही से सीखा था. और आप इस घर से तब ही जाओंगा जब मेरी अड़ती उटेगी. साब, अब यह घर आपका है. कहीं आप मुझे नौकरी से निकालते हैं? अरे नाई, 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 शाचा, ऐसे एक एसे बात कर रहे हैं, ऐसे कोई बात नहीं, बिल्कु बेफिकर रहे हैं. और इसमें इतने बड़े घर कि देख रहे हैं, आपके सिवा और कौन कर सकता है? हाँ? वाकवी में आप बहुत नेक इंसान है. आए. साहब, यह है आपका रूम. वाश्रूम उदर है. आप फ्रेश हो जाएगे, तब तब मैं आपके लिए खाने पीने का बंदो उबस्त करता. ठीक है. ठीक है साहब. चला जा. चला जा. चला जा, वरना तू भी मरेगा. कौन? कौन? मैंने कहाना, चला जाओ. कौने है? जैसे बाकी लोग मरे हैं, वैसे तू भी मरेगा. कौने के लिए थार. भाने! एकल वबदों अटो मग्हीं? पचाहूँ... पचाहूँ... आजाएज सृष बाचाूँ बाचाूँ अजड़ सूचिए! आजाएज अजयक आज़ को एज जयक्याएज अज़ दो आज़ रहा जो जृक्ष फेले प्रमस करें दो और भॉणगं गार्ज़ा तो असेफे प्रदिवन प्लीज़ अजरब, शान्त हो जाएगे, कौन बोल रही है? मैं कौन बोल रही है? मुझे क्या गाम है? मैं सिर्वोने बताऊगी. तो एक एक बोल रही है? प्लीज! एक एक बोल लिए. सर! हाँ, सर, फोन कॉले. सर कोई लेडी है, बॉत रो रही है. खेरिये सिर्व आप से बात करेंगी. हलो? हलो? ACP PRADYUMENT. हम एक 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 बोल लो! सर! मैं कही है? सर, मैं बना मोट्री अमेरिका से. हाँ, बताइए. सर, मेरे साथ बहुत, बहुत, बहुत भुँआ हुआ। क्या हुआ आपके साथ? सब मेरे फ्योंसे राज, इंडिया नहीं थे पुछ देने मकान करें थे सर बद्वों क्योंके कारने से उनके बहुत हो गए अच्छा तो बताईये मैं क्या कर सकता हूं आपके लिए सर निगे लगता है कि उनके बहुत बद्वोंक्योंके कारने से नही हुई इंड़ा, इंड़ाक इंड़ा उनका मौडर हुआ है, इस बिन किल पर अच्छा बद्वार को आपको कि उनका खून हुआ है सर वो जब प्रॉपेटी करीदे के बाद कागजी कारवाय के लिए चारे थे तो तब, तब क्या हुआ हुआ सर मैंने साफसरा था राज को कोई औरत धंकार ही थी। कौन? कौन थी औरत? No sir, I have no clue. जर एक बात बताईए कि आपके राज की यहां, इंडिया में किसी के साथ कोई दुष्मनी थी? कोई जगडवगड़ा हुआ था? नहीं sir, राज की किसी के साथ कोई अनिमेटी कोई दुष्मनी नहीं थी एक राज तो इंडिया कोई जानता ही नहीं था तो फिर कॉन कर सकता यह? कॉन जान में सकता है, राज की? क्या आपको किसी पर शक है? नहीं sir, कोई शक नहीं Sir, राज तो इनेक काम करने जा रहे थे कैसा काम? He wanted to start an orphanage सिर्फे कानातो उस्रम खोलना जाते थे वो वाकई नेक काम है लेकिन किसे खरीदने वाले के मकान वो? Sir, मकान वो और रड़ी खरीच चुके थे गव्मेंन से निलामी के बाद वो sir, इन्या कागजी कारवाई के लिए लिए एक काम कीजी सारे के सारे डिटेश्स मुझे भेज दीजे मैं आपकी पूरी की पूरी मदद करूंगा Sir, मनी CIT के बारे में बहुत सुना Sir, मुझे मुझे भी जस्टस बिलेगी ना Vandana ji, मैं आपसे वादा करता हूं आपको पूरा का पूरा इंसाफ दिलाएंगे और जिसने भी आपके राज के साथ बुरा किया है उसे हम सजा दिलवाएंगे Vandana इसका मंगेतर राज अमेरिका से इंडिया आता है मकान खरीदने अनात आश्रन चराने पर राज की मौत होती है मदुमक्खी के काटने से इंट्रेस्टिंग सर यह वही बंगला है जो राज ने सरकार से निलामी में खरीदा था अच्छी खासी प्रापरेटी लग रही है आप देखबाल करते हो जेगे की जी हाँ, कहिए करेंगे आप हम सिफ सुनेंगे क्या मतलब C.I.D. C.I.D. क्या बात होगी सर राज राकेश नाम के एक आदमी का खून हुआ है आप लेकिन यहां इस बंगलो में आने से पहले किसी औरत ने उन्हें दम की दी थी और नहीं कोई अपना परिवार आये साब राज साब यहां गिरे पड़े थे पहले मदू मक्यों ने राज साब को मारा फिर वह खुद मर गए के मदू मक्य के हमले यहां पर अकसर होते रहते हैं क्या नहीं साब इससे पहले तुमेने एक मदू मक्य भी ने देखी यहां पतानी राज साब के पिछे इतनी सारी मदू मक्यां अचानक कहां से आवे रायरंजीत की हवेली से आ रहे हो ना तुम लोग चाह का अपने रायरंजीत के मकान से लोट रहे हो आप कौन है क्यों गए थे वहां अपनी मौत को तावत देने गए थे सार लगता है यह लाली है है आप आप लाली हो ना हाँ तुम्हें किसने बताया तुम्हें तुम्हें रायरंजीत के जासूस उने यहां बेजाए हाँ उन्हों नहीं बेजाए ना यहां पे कौन कौन रायरंजीत साप था वो साप उसने मेरे तादी को तोखा दिया उन्हें अपने ही घर से दख बार के निकाल दिया साप चाड़िये मुझे, मुझे रे घर से मन निकाल मुझे मेरे घर से मन निकाल शराम आ नेचे तुम्हें राणजीत तुम अबनी खुद की भावी को घर से भार निकाल ले ओ कमसे कम अबने भाईया का तो लियाज किया होता खरे उनका क्या लिहास करना उन्हेंने खुद ही तो अंगूसा लगा कर ये घर मेरे नाम किया है तुने उन्हें शरा पिला कर धोके से अंगूठा लगवाया था अब क्यू किया, कैसे किया, इस गहराई में जाने से क्या फाइदा समझने वाली बात तो ये है कि ये मकान अब मेरा है और तू साथ पर आगई है कलो निकलो इसे जासे तेरे हिस्से में ना सिर्फ घर नहीं आया है एक माकान आया है एक ऐसा माकान जिसके हर कोने में मेरी बद्वाई गुंजेगी मैं तुझे श्रापतेती हूं सिर्फ तो ही नहीं इस गर का जो भी मकान मालिक बनेगा वो जिन्ना नहीं बचेगा महुत का खेल होगा यहां महुत का खेल अब तर कितने लोग मरें? वो साब लोग मर गए जिन्नोंने वो मकान खरीदना चाहा तुम लोग वो घर मत खरीदना तुम बले लोग लग रहे हो वरना तुम्हारी बीबी बीद्वा हो जाएगी माजी ये ये कुछ पैसे हैं काम आएंगे सर लगता नहीं है इसका राज की मौत में कोई हाथ है ये तो खुद बिचारी सदमें और विश्वास में लग रही है हो सकता है राज की मौत पर मौट ही ना हो कोई हाथसा हो अरी ये कमरा खुला कैसे है ये तो बम था एक मन रुको शयाद राज ने खुला हो ये तो चत्ता है आपे कि तरा? जी साब ये है मदु मक्की का चत्ता मैं परली बाद यह हो साब तो ये राज यहाँ इस इस्टोरोम में क्या करने आया था? साब शाइब बविनु देख रहे होंगे अच्छा और उस वक तुम काना लेने गए थे? जी साब और वो कौन है? वो कमल हे साब यहाँ का माली कि जिए दाज आए तो यह था यहाँ पर? जी हाँ था कमल कि दो ला ओ साब बुला रहे जी साब कमल जब राज साब की महुत हो इती तो यह आसपास किसी अंजान आदमी को देखा था ताम कोई जीब सी घटना होई हो यह चत्ता यहां पर तो तुम्हें कुछ काम करने में परिशानी नहीं होती? मदु मक्की ने काटई नहीं करने तमको कभी? नहीं सब, मदु मक्की तु काटती नहीं जब यहां कोचा होता पहले तुमेले चत्ता यहा देखा घिने, साब क्या परboysराथब? हाँ साब मैंने आपसे पहले कहा ना कि इस से पहले इस घर में हमने एक मदू मख्ची भी नहीं देखी कमाल है पिर ये चत्ता आया कहा से और मदमक्यों ने राज को ही क्यों काटा ये तो कोई एक्सपर्टी बता सकता है आसान उनके क्या पता चला राज की मौत के बारे में मौत कैसे हुई बस इसकी मौत मदू मक्यों के वज़े से हुई है तुझे पूरा यकीन है राज की मौत मदू मक्यों के वज़े से ही हुई है ना बॉस, ये डॉक्टर ने जो रिपोर्ट बनाई है, मैंने वो भी देख ली, कि इस राज का अच्छी तरह से चेकप डी कर लिया, मुझे पूरा यकीन है, राज की मौत मदुमक्यों के डंक के जहर की वज़े से ही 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 है, सर, बच्पर मैं मुझे मदुमक्य ने काट सब्सक्राइब के डंक सारूं के कहता है की राज की मौत मदुमक्यों के डंक से हुई है, मदुमक्यों के जहर से और राज की मंगे तर बंदना कहती है की, राज का खून हुआ है सब्सक् कोणी rapper यहां पर इसलिए लगा था यह राज को मार सक़्े मार वा शुक मार सकया है कि या कर दें ले नजद च्ट्रा मार सक्षर अग्ड़ा है कि कुनी खर्लạt को मार सके है यह राज को मार शके है लेकिन उसे कैसे पता था कि यह मदू मक्हियां राच पर ही हमला करेंगे, किसी और पर नहीं. मदू मक्हियां बिना वज़ा किसी पर भी डंग नहीं मारते हैं, क्योंकि डंग मानने के बाद उनकी खुटी भी महत हो जाती है. तो ऐसी क्या चीज है जो उन्हें उत्तेजित करती है, अटाइक करने के लिए? देखे जब उन्हें लगता है कि खामे वाले इंसान से उन्हें कुछ खत्रा है. अचा केदार साब ऐसा हो सकते हैं क्या कि मदुमक्यों को ट्रेंड किया जा सके जो वो किसी एक आदमी पर हमला करें? कैसी बाते करते हैं अभी जिस साब, ये मदुमक्यां शाप शूटर नहीं कि कोई भी इन्हें कह दे कि फलाँ फलाँ को डंग मार कर आज़ा. शाप ने अभी भी कहा कि ये मदुमक्य किसी को काटने के बाद ये खुद भी मर जाती है. तो ऐसी क्या मजबूरी है कि वो किसी को काटती है? ज़र डीटल में सुझाएंगे. मदुमक्य जब भी किसी को डंग मारती है, तो फिरुमोन नाम का एक गंग छोड़ती है. जिसे कि बाकी मदुमक्यां सचेत होकर सब मिलकर उसके हमला कर देती है. इसलिए मैंने पहले भी कहा था. मदुमक्यां बिना वज़य किसी पे भी हमला नहीं करती है. जरूर राज न जाने के ठीक दो दिन पहले इस चत्य को यहां पे लगाना यह कोई सयोग तो नहीं हो सकता है. Sir, राज की मौत के बाद यह घर बंदना के नाम हो जाएगा. तो इन सब के पेचे बंदना तो नहीं है. बंदना इंडिया का पारी है? What nonsense! How could you even think like that? राज की मौत के पीछे बेरा हाथ हो सकता है. और फर्स कीजिए कि राज की मौत के पीछे बेरा हाथ था. तो मैं आप लोगों को फोन क्यू करती? फुलिस तो अल्रेडी केस क्लोस कर चुकी थी ना? देगे, हम सिर्फ पूछ रहे हैं. वैसे राज जी के बाद ये मकान किसके नाम पे वाया है? I don't know. राज ने गवर्मेंट से मकान खरीदा था तो शायद गवर्मेंट को वापस मिल गया. मुझे भी ता कोई नोटिस निना है. अल्विलार में राज का किसी के साथ कोई जगडा हुआ था? I have already told you that. राज एक नेग दिल इंसां थी और उनका किसी से दुश्मनी होना was impossible. अगर मुझे पता हो तक राज की नेग दिली उनकी जान लेलेगी तो तो मैं उनने कभी इंडिया आने नी दित. ये अनात अश्रम खोलने का खयाल राज जी के दिमाग में कैसे है? राज खुद अनात थी. इसलिए वो दूसरे अनात बच्चों की फीलिंग समझते थी. वो अनात बच्चों को गहर जैसा महौल देना चाहते थी. और जैसी उन्हें पता चला कि रह्मेंट ये मकान धिलाम कर रही है तो, राज ने सबसे उची बोली लगाकर ये मकान खरी थी. तो कहीं इस राज के मौत का कारण ये घर तो नहीं है? हो सकता है कोई और भी इस घर को खरीदना चाहता था. राज बीच में आगया है अब उसले… वाट? को इतना नीच कैसे हो सकता है? इस दुन्या से इंसानियत उट गई है क्या? इंसानियत है, अंदना जी, इंसानियत है. लेकिन कुछ लोग हैं जो इंसानियत में जहर गोलने पे तो ले हुए है. पता करते हैं किस इसको इस प्रॉपर्टी मैं. देखे सर, मैं आपनों को नहीं बता सकता हूँ कि राज जी के अलावा किन-किन लोग वो ने इस निलामी में हिस्सा लिया था. सॉरी. क्यूं? क्यूं नहीं बता सकते हैं? देखे, यह सरकारी सर इंफॉमेशन है, हैसी किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता हूँ मैं. हम भी तो CID का ही काम कर रहे हैं. हाँ, वो सब ठीक है, लेकिन क्या है कि अगर सरकारी नोटिस मिल जाए तो मैं यह आपको इंफॉमेशन जिस सकता हूँ, उसके विना नहीं दिखा सकता से. सर, नोटिस मिल गए. अब कुछ है है? देखे, अगर काम काईदे से होता है तो अच्छा लगता है. हाँ, ठीक है, एह, यह लेजे, यह लेजे, कुछ मिलाकर सर, बारा लोग थे जो इस बंगलो को खरीदना चाहते थे, सर. सर, इस बंगलो के पास, एक्च्छी सरकार एक हाईवे बना रही है, इसलिए सब लोग बढ़ चड़कर बोली लगा रहे है, और हर कोई इस बंगलो को खरीदना चाहता है. अच्छा, यह राज जी के मौत के बाद अब यह मकान किसको मिलेगा? देखे, राज जी ने कागजी कारेवाई पूरी नहीं के थी, इसलिए निलामी अब दुबारा से होगी, और जो भी जेता होगा उसको यह बंगलो मिल जाएगा. I see. और यह नई निलामी कब होगी? देखे, सर, अभी उसकी डेट तो तया नहीं है, सर. लेकिन आपको एक बात और बताना चाहूँगा, सर. कि राज जी से जितने भी बिल्डर्स थे, वो काफी बढ़के हो थे, काफी नराज थे. क्योंकि उन्होंने सबसे सादा बुली लगाई थे? नहीं, सर, एक्षवी उन्होंने टेडलाइन के बाद बिट समिट किती, सर. इसी वज़े से लोग नराज थे हूंसे. लेकिन अगर डेडलाइन के बाद उन्होंने बिट किया था, तो सरकार ने एकसप्ट कैसे कर लिया? सर, एक्षवी वहाँ पर वो अनाथ हर्ष्रम खोलना चाहते थे. और सर, अमेरिका से जो इंडिया का वक्त का फर्क है, सर, वो साड़े नौ घंटे का है. इसलिए सरकार ने वो बिट एकसेट कर ली थी. देखिए, अब गर तो उसी को मिलेगा जिसकी किसमत में होगा, सर. दूसरे निलामी के लिए क्या हम उनकी लिस्स देख सकते हैं? नौ, सॉरी. ये लिस्ट आपको मैंने इसलिए दिखा दी कि ये निलामी हो चुकी है. लेकिन वो जो नहीं लिस्ट आने वाली है, सर, वो तो आप किसी भी केमत पर नहीं देख सकते हैं. अरे, अरे, सरुभ के तूक! क्या करने क्या जा रहा है यार? क्या तुन रहा हूं मैं? तुना इसे ही उना बबलत Major. थी नहीं? पस मेरा टाइम आ गया. क्या ताईम आ गया, क्याक ताईम आगयए? अभे, तूहां जाः रा। तू? ये देखलो. ये क्या है? देखलो, देखलो. यार क्या तू कर रहा है? सानों HAVE समज मिने आ रहा है ये? ऐर-कैट. कहा है रहा है? अफ़! लंडन? अरे वारे वारो पंकछ। ये चैंल लो कर थे? सब्सक्राइब नहीं कैंसल नहीं होगा अब है रिफंड मिल जाएगा पैसे वापस बिल जाएगे एकल की टिकेटर डॉंट पुरी मुझे रिफंड नहीं चाहिए मजारग वापस तू ऐसे कैसे जाएगा क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ इतनी पड़ी गल्की होगी कि शर मारी अपने हाप पर इसे कौम सी गल्की होगी वो मदुमक्यों वाला केस वो वो मदुमक्यों वाला केस वो हाथसा नहीं है बस वो खून है खून यही मुझ से गल्ती होगी मदुमक्य के एक्सपर्ट से बात होगी तेरी, क्या बताया उसने? यार, एक्सपर्ट से भी बात की, मैंने अच्छी तरे स्चेक भी किया तब मुझे पता पड़ा, ये तो हाथसा नहीं है, खून है, मदुमक्यों को तो वो हाथियार के तौर पर इस्तिमाल करना है, यार सालों के सब, वो किसे? देखो, मदुमक्या कब आती है, इंसान के पास, जब उन्हें फेरोमौन की गंद आती है, तभी ना? आ, जब उन्हें इंसानों से खत्रा लगता है, तब मदुमक्या इंसान के पास आती है, डंक मारती है, भास यार, यहीं मुझे से गल्तियों, यह मैंने सोचा ही ने के फेरोमौन तो बनाय भी तो जा सकता है नहीं, यार फेरोमौन तो आर्टिफिशली भी बनाया जा सकता है, लेबोरेटरी में, फैक्टरी में, मतलब किसी ने यह आर्टिफिशल फेरोमौन बनाया, और रो किसी भी तरह से राज के शरीर पर लगा दिया, बस मदुमक्या आँगी और उस पर अटैक कर दिया, साड़ों के, उत, और किस ने इस्तमाल किया यह फिरोमौन राज पर, यस बस, यह रहा सब, राज का सारा सामान इस सूपकेस में, ठीक है, तर एसी पी साब बता रहे थे, आप रेटायर होने माले है, कब है आपका लास्ट वर्किंग दे, आपके लास्ट वर्किंग दे से, एक दिल के पाथ, अदले नहीं हो रहे है, एक काम करो, मैं बाहर जाता हूँ, और तुम जो है ना, एक एक करके सामान मुझे बाहर पकड़ा हो, तो पता करते हैं कि कौन से सामान में फेरोमेन है, ठीक है? इसा है, यह पकड़ेगा आप जाना, रख लिजे थोड़ी देर के लिए, देखेगा आपर तौरान मुझे इसे सामान मढ़े थी Umenta, देखेगा हूँ, ढाभी से पार जाना मढ़े खालों मढ़े मढ़े रहां है देखेगा। अरे कुछ नहीं, जिसमें पेरोमेन होता हूं उसी पर अटेक करती हूं अर्मी हाथ अरकतूई अरकतुई एखो एकोड़ आठाइकिक मूग नाया है यह मधुमक्हा झार भी आज ने उसी ने राज की परफी मन फेरोमेन मिलाया एड़ी सरवा हरा हर सामने उस्तर शार अचाने उस्तर कुवाँ जा था ना आप ठेको साँ, आप रेप, आप ये, मदु मक्की आपको रेटार ने देंगी सार, आप निकालो मुझे, आई, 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 मदु मक्की, आई, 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 हलो जी, नमस्ते, कैसे आप? आप, जी, मैं चंदुमल, पंदुमल, कंकेश बास, अरवा, बहुत लबबा नम है आपका, पताईए, क्या काम था अपको, जी, वो निलामी के लिए था मैं, वो पुराना वाला बंगलो, हाईवे के पास, वो खरीद ला है मुझे, सर ऐसे नहीं खरी सकते हैं सर, उसमें निल कामी होगी, तभी वो जो जीतेगा, वो हरी सकता है अरे तु, पैसा लगाईगा नम, मैं पैसा लगाईगा तेखिए, अब टाइम नहीं बचा है, सिरफ 15 मिनट बचे हैं, अपडेट होगा है अठी क्या बात कर रहे है सर, अंदरा मिड में क्या-क्या हो जाते है, मैं देखे ला, मैं तो ये बिड का लिफाबा भी लाया हूँ, ये देखे, राकेश, ते जार रेस्टर लिग रहा, साब को दो, एंटी किजे सब, हाँ, यहाँ पर एंटी कर दीचे है यहाँ साइन कर देजे लास को गुड, लाइगे अच्छा, वेरी गुड़, यह तो अच्छा हो गया सर, वो बंगले का चाभी मजाग कर रहे है, अरे चाभी यह से तो अँने मिलता है, अरे बही बोली लगेगी यह निलामी होगी, उसके बाद जो जीतेगा उसको मिलेगा भई क्या वक्त कर रहे हैं? वेट तो मही जीतूंगा, यह पक्का है भाभी और बच्चों को मेरा पेहर देना तीके सर, थैंक्य। थैंक्य। पता ने कहा कहा से चले आते हैं, कमाल है क्या भाई साब काम होगा? सर, यह देखिये, चंदुमल, फंडुमल, कंकेश्वास का कमाल गुट जब पंकज। बारो में से दो लोग है, जिनोंने दुबारा बोली लगाई है विस मकान को खरीदने के लिए देमन तो रोशन। मतब खुनी, इनी दों में से कोई हो सकता है और वो जो कोई भी है, इस बार भी इस मकान को हत्याने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है दोस्तों, अब ये वक्त आ गया है के बता दिया जाए के निलामी का विजयता आखिर है को है और मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है के निलामी के जो विजयता है इसलिए रोशन को मकान दे दिया गया है ऐसा हो ही नहीं सकता, मैंने बहुत उची बोली लगाई थी ये पेट मुझे मिलनी चाहिए थी क्या पैसे ही बात करें सर, मैंने तीनों लिफाफे चेक की है और चेक करने के बाद मिस्टर रोशन की किमा सबसे जादा थी इसलिए मिस्टर रोशन को मकान दे दिया गया है प्लीज अब हार गया हो तो बच्चों की तरह रोमत बिजनस है, हुच नीच होती रहती है बिजनस में बेहिमानी नीच अलेगी गए अब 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 में खरूब देखाए अभी नुच अभी लिग अभी देख लर finance कि पैरें जिखा ये दिखाए हां लुच नीच का सिए तिखासपते गां ये नीऊन के खिलाफ है अब धीद लोगना पीए नीच के पलाजियह जार करो इनके अभी हैड को आफिस से पोन आएगा और बोलेगे के मैंने सिर्फ तीन करों लगा है को भी फोन ने चार करों कम आपके कहने से पोन आएगा चलो उठाओ ओन उठाओ और भी ये मुझे का कमने कहने करा है याप मुझे ने बताएंगे आप लेलिद जी आप तो बड़े काईदे गानून की बाते किया करते थे और फोन भी नहीं उठा रहे हैं यह यह तो बहुत घलत बात है आप वीरो चलिया हमारे साहँ आप कहां कि स आप हमें मिठाई ने इकलाएंगे नहीं प्रॉपर डिली है आपने आही है आप ही हाई आई आई दो आइए रोषण जी बिल्कुल ठीक भोल रहे हैं सर रोषण जी का इससे कुछ लेना देना नहीं है जो भी फ्रोड हुआ है सर मैंने किया तो रोषण का चुर्म अपने स वाणसी चड़ाज़ेगा? नहीं, नहीं, बेमानी के लिए नहीं! खुण के लिए, खुण के लिए भाणसी हो लिए! किसका खुण सर? राज राकिश का खुण जिसने पिछली निलामी में वो घर वो प्रापटी खरी दिए तो इसके पॉल खोल दो वरना इसके पाप कमटका तुमारे से पूट जाएगा सर यह क्या कहने हैं सर आप मैं भला राज को क्यू मारूंगा सर इस प्रोपर्टी के लिए और किसलिए क्या कह रहें आप सर, सर मैं मानता हूँ कि मैं ललित के थाथ मिलकर निलामी में छोटी-मोटी हेर अफेरी करता था पर सर एक प्रॉपर्टी के लिए किसी का मडर थोड़ी कर दूगा मैं मतलब तुम्हारे कहने का मतलब है तुमने ये खोन नहीं किया नए सर चनन ठीक है पुरवी, तरह परफ्यूम लाना है ये परफ्यूम चड़ग दूग है वाहल मती मख्यों का चलता है क्या बहुता है सर परफ्यूम हां आपकी मर्दी सर लेकिन हमारे सकेसे परफ्यों का क्या लेन एदेना सर मुझे बाकई पता नहीं किस पर क्यूबगा कोई इस किस से संबंद है सर जी हम सच कह रहे हैं सर राज जी की मौथ से हमारा कोई संबंद नहीं है ललिक बिल्कु ठीक है रहा से अगर ये खून रोशन में नहीं किया है तो फिर बचता है वो वही एक इन कागा से सावित होता है कि तुम राय रंजीत के पोते हो तुमारे पास तो बहुत बड़ी वज़े थी इस मकान को वापस पाने के लिए तेके राय रंजीत का पोता होने से ये सावित नहीं होता कि ये खून मैंने किया है हिमन जी कुनिक कभी कभी अपने जुर्म के सबूट अपने साथ लेकर चलता है जैसे तुम मैं समझाए निक प्रॉछाता हूं कि ये रह सबूट को माले सालों के सब सेफ्टी सुट पहनने के बावजुद भी आप दोनों को मधु मख्यों ने काटा हाँ, कभी कभी सेफटी सूट पहने के बाद भी मदुमक्हिना डंक मार साथी है और फिर मदुमक्ही के छप्ते को इधर से उधर ले जाने में तो और भी ज्यादा अटेक हो सकता है, नहीं? छी, देखे, अपि वो दर असल... बहुत हो गया, एमद, तुम्हारी बेगुनाई का और भी कोई सबूद चाहिए? जी, नहीं, मैंने यह सब किया था, जब राज बंगले में गुसा तब मैं वही था, और मौका देखकर मैं बंगले में गुस गया था मैंने इंपर्फ्यून की बॉटल के अंदर फेरेमॉन मिला दिया, उसके बाद राज को आवाज से डिस्ट्रैक किया, मदमख्य के शक्ते तक लेकर गया और उसके बाद का काम मदमख्यों ने कर दिया था मुझे मेरा पुष्टैनी मकान वापस चाहिए था वारे वार, अपने पुष्टैनी मकान के लिए तुमने एक नेक इंसान का खून कर दिया, कानून तुमें कभी मात नहीं करेगा, तुमें सम से कम हाजिवन कारावास की सजा होगी, ले जाओ इसे वंकाची अंके, इस खतम रिटार हो सकता है तू मुझे रिटार होना ही नहीं है, कल तुम तुम बोल रहा था रिटार करने, वो कल की बात थी ए भगवान मतलब पीछा तो नहीं चूटने वाला है इसान में से हमना पीछा नहीं चूटने वाला है किसी का किसी से नहीं, मुझे तुमारे बिना चैन नहीं और तुमें मेरे बिना चैन में। यह लिजे, सरकार ने बंगलो अब राज से आपके नाम करने का निर्णे लिया है उमीद है कि अब आप मिस्टर राज के अना ताश्रम खोलने का सपना पूरा कर पाएंगे राज के जाने के बाद बेरी लाइफ का यही मकसद रह गया है उसका आखरी सबना पूरा करना ताइक यू, ताइक यू सो मच राज को जेस्टिस दिलाने के लिए हमने जो कुछ भी किया वो तो हमारा फर्स था आपको और कोई मदद की सुरत हो तो हमें जरूर याद करियेगा कभी-कभी आते रहेगा उन बच्चों को भी आपसे इंस्पिरेशन मिलेगी यह भी कोई पूछने की बात है हो सकता है उन बच्चों में हमें कोई हमारा नया CID officer मिल जाए प्रिफ ऐसे सब्सक्राइब कोई बच्चों की सिर्फ भी आते इस देशर बच्चों की बच्चों आपली आते इस देटी आत में जिल्चकाव कोई में टढ़िकों